इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। झारखंड के पूर्व शिक्षा मंत्री टाइगर जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी आगामी 3 जुलाई को मंत्री पद की शपथ लेने जा रही हैं। शपथ कार्यक्रम का आयोजन राजभवन में दोपहर 12 से 1 बजे के बीच होगा। आपको बता दें कि डुमरी विधानसभा सीट से विधायक रहे टाइगर जगरनाथ महतो के देहांत के बाद से ही यह लगातार कयास लगाया जा रहा था कि हेमंत कैबिनेट में जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी को मंत्री बनाया जा सकता है। हालांकि टाइगर जगरनाथ महतो के देहांत के तीन महीने बाद भी उनकी पत्नी को मंत्रिमंडल में शामिल नहीं किया जा सका। कई तरह की बयानबाजी भी सामने आ रही थी। उनके समर्थकों की तरफ से दलील ये भी थी कि अगर हफीजुल हसन को झामुमो मंत्री पद की शपथ दिलवा सकती है तो बेबी देवी को क्यों नहीं। बहरहाल लेट लतीफी की वजह चाहे कुछ भी रही हो, पर अब यह तय है कि बेबी देवी ही मंत्री पद की शपथ लेंगी, वो भी तीन जुलाई को राजभवन में बारह बजे से लेकर एक बजे के बीच, जिसकी आधिकारिक घोषणा भी हो चुकी है। आपको बता दें कि झारखंड के पूर्व शिक्षा मंत्री टाइगर जगरनाथ महतो झामुमो के लिए वो तुरुप का पत्ता थे जिनका विकल्प उनके जाने के तीन महीने बाद भी न झामुमो खोज पाई है और न ही खुद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। हेमंत सोरेन की टाइगर जगरनाथ महतो के साथ नजदीकी के कई किस्से राज्य भर में मशहूर हैं। मसलन जगरनाथ महतो के क्षेत्र में यात्रा व कार्यक्रम में शरीक होने के लिए खुद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बिना कहे अपना हेलीकॉप्टर उन्हें मुहैया कराया करते थे। हेमंत सोरेन की निजी तौर पर यह कोशिश होती थी कि कई वर्षों से बीमार चल रहे जगरनाथ महतो को क्षेत्र में यात्रा करने के लिए तकलीफ उठानी न पड़े। पूर्व शिक्षा मंत्री टाइगर जगरनाथ महतो के समर्थक बताते हैं कि हेमंत जगरनाथ महतो को इसलिए भी बेहद सम्मान देते थे क्योंकि जगरनाथ महतो झामुमो अध्यक्ष व गुरुजी शिबू सोरेन के बेहद करीबी हुआ करते थे। जाहिर है आज जब पूर्व शिक्षा मंत्री टाइगर जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी के मंत्री बनाए जाने की आधिकारिक घोषणा हो चुकी है, ऐसे में आज डुमरी विधानसभा क्षेत्र की जनता के लिए भी आज का दिन बेहद विशेष है। जब बात बेबी देवी की हो ही रही है तो ऐसे में आज बात झारखंड के पूर्व शिक्षा मंत्री टाइगर जगरनाथ महतो के राजनीतिक सफर पर भी हो जाए। डुमरी विधानसभा क्षेत्र से लगातार चार बार विधायक रहे जगरनाथ महतो ने अपने पहला विधानसभा चुनाव साल दो हज़ार में समता पार्टी के टिकट पर लड़ा था, पर पहले ही चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा। झारखंड गठन के बाद राज्य में पहला विधानसभा चुनाव साल दो हज़ार पाँच में हुआ। झामुमो के टिकट पर जगरनाथ महतो ने फिर डुमरी से चुनाव लड़ा और झारखंड गठन के बाद राज्य में जो पहला विधानसभा चुनाव हुआ, उस चुनाव में झामुमो नेता जगरनाथ महतो ने डुमरी विधानसभा सीट से ऐतिहासिक जीत हासिल की।
दूसरी ही बार में डुमरी सीट को फतह करने वाले जगरनाथ महतो फिर पीछे मुड़कर कभी नहीं देखे। लेकिन साल 2005 के विधानसभा चुनाव में झामुमो के टिकट पर डुमरी सीट से चुनाव लड़ना टाइगर के लिए इतना भी आसान नहीं था। सक्रिय राजनीति में उनका प्रवेश भी कम दिलचस्प नहीं रहा है। कहा जाता है कि जगरनाथ महतो ने झामुमो के तत्कालीन डुमरी से विधायक शिवा महतो के साथ अपनी राजनीतिक यात्रा की शुरुआत की थी। जब शिवा महतो ने डुमरी विधानसभा सीट से पहली बार विधानसभा का चुनाव लड़ा, उसी समय जगरनाथ महतो उनका दायां हाथ यानी सेकंड मैन बनकर पूरे क्षेत्र में उभरे थे। सन 1980 से 1999 के पूर्व तक के विधानसभा चुनाव में जगरनाथ महतो तब के तत्कालीन डुमरी विधायक शिवा महतो के साथ ही रहे। पर 2000 के विधानसभा चुनाव में जब शिवा महतो ने जगरनाथ महतो के लिए डुमरी सीट नहीं छोड़ी, तब जगरनाथ महतो ने समता पार्टी के टिकट पर डुमरी से चुनाव लड़ लिया था। हालांकि इस चुनाव में डुमरी विधानसभा सीट से जगरनाथ महतो की विधानसभा चुनाव में यह पहली और आखिरी राजनीतिक हार साबित हुई थी विधानसभा चुनाव में। हालांकि बाद में लोकसभा चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। फिर तो खुद शिबू सोरेन ने जगरनाथ महतो को झामुमो में शामिल कराया और महतो वोट बैंक परंपरागत तरीके से झामुमो के पाले में ही रही। अलग झारखंड राज्य में पहला विधानसभा चुनाव साल 2005 में हुआ था। झामुमो के टिकट पर तब जगरनाथ महतो ने डुमरी विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा और फिर जीवन के आखिरी दिनों तक झामुमो के बैनर तले जीत की हैट्रिक ही लगाते रहे। सन 2005 के विधानसभा चुनाव के अलावा जगरनाथ महतो ने साल 2009, 2014, 2019 के विधानसभा चुनाव में जबरदस्त जीत हासिल की थी। लगातार चार बार डुमरी से विधायक चुने गए जगरनाथ महतो को साल 2019 में राज्य में हेमंत की सरकार बनने के बाद शिक्षा व उत्पाद मंत्री बनाया गया। जगरनाथ महतो के संघर्ष व जमीनी पकड़ के कारण वे सोरेन परिवार के सर्वाधिक विश्वास पात्रों में से एक थे। कहते हैं कि कोयलांचल में विनोद बिहारी महतो और टेकलाल महतो के बाद झामुमो में जिस नेता का सबसे ज्यादा उदय हुआ, उसमें जगरनाथ महतो का नाम सबसे पहले लिया जाता है। 1932 खतियान के पुरजोर समर्थक जगरनाथ महतो की 1932 प्रेम भी जगजाहिर रही। हाल तो यह था कि उनके निजी मोबाइल नंबर तक में 1932 था। लालचंद महतो और शिवा महतो के जमे जमाए राजनीतिक वर्चस्व को तोड़कर झारखंड के सर्वमान्य नेता बनने की उनकी कहानी में अनगिनत पड़ाव हैं। झामुमो में 17 साल की लंबी पारी के बाद नेता से मंत्री में प्रमोट होने की खुशी सिर्फ जगरनाथ महतो के परिवार की व्यक्तिगत खुशी नहीं, बल्कि झारखंड के समूचे महतो जाति के मतदाताओं की अपनी खुशी थी। झामुमो जानती थी कि तिरपन साल का बुजुर्ग नेता जगरनाथ महतो ही झामुमो का वह करिश्माई नेता है जो मैट्रिक की पढ़ाई भी कर सकता है और फिर मंत्रालय भी संभाल सकता है। हालांकि एक चीज तो रह ही गई कि झामुमो ने अपने घाघ नेता जगरनाथ महतो को साल 2014 और 2019 का गिरिडीह लोकसभा सीट से लोकसभा चुनाव भी लड़वाया था, पर जगरनाथ महतो को इस चुनाव में हार का सामना करना पड़ा। हालांकि वे जीते जी लोकसभा जाने का सपना तो पूरा नहीं कर सके, लेकिन पार्टी द्वारा जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी को टिकट दिए जाने से टाइगर के एक सपने को आज पंख तो जरूर मिल गया है। बहरहाल जगरनाथ महतो की राजनीतिक यात्रा पर कई घंटों की वीडियो बन सकती है, पर फिलहाल इस वीडियो का विषय तो बस इतना है कि झारखंड के पूर्व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी को हेमंत के मंत्रिमंडल में शामिल किया जा रहा है, या और सीधे शब्दों में कहें तो बेबी देवी मंत्री पद की शपथ लेने वाली हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसके साथ साथ इस वीडियो को शेयर भी करें। इसके साथ आपकी एक जिम्मेदारी यह भी है कि हमारा जो द फोर्थ पिलर का परिवार बन रहा है, उन परिवारों के सदस्यों की सूची में अगर आपका अब तक नाम नहीं आया है तो उसके लिए बेहद ज़रूरी है कि आप हमारे फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, ट्विटर के जो फॉलो और सब्सक्राइब का जो बटन है उसे दबाएं और द फोर्थ पिलर के इस परिवार के सदस्यों की सूची में अपना नाम शामिल कराएं। बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।